नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की लेमकास्ट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लेमकास्ट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और लेमकास्ट टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की लेमकास्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए लेमकास्ट टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है लेमकास्ट टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन लिवोसेट्रिजीन 5 mg और मॉन्टेलुकास्ट 10 mg होता है लिवोसेट्रिजीन एक अंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है लेमक लेमकास्ट टैबलेट का उपयोग किया जाता है एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आमखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींग आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए लेमकास् होने पर भी लेमकास्ट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, मधुमक्खी या किसी अन्यतम जहरीले जानवर के काटने की वजह से कुई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर लेमकास्ट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, साइ आन्य साइड एफेक्स हो सकते हैं जैसे मुं में सूखापन होना, सिरधर्ध होना, शरीम में थकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आधी साइड एफेक्स लेमकास्ट टैबलेट की वज़ से हो सकते हैं. दिया जा सकता है। आम तोर पर डॉक्तर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को लेमकास्ट टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। लेमकास्ट टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लेमकास्ट टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई दोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लेमकास्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लेमकास्ट टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में लेमकास्ट टैबलेट को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को लेमकास्ट टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है। तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविं नहीं है कि Lamecast Tablet Pregnant महिलाओं को नुक्सान पहुँचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर Dr. Pregnant महिलाओं को Lamecast Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं में Lamecast Tablet मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहुँच सकती है और दूत पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए लेमकास्ट टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लेमकास्ट टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकती है।